नमस्कार दोस्तों, welcome to PK Classes. आज मैं बात करूंगा capstan and turret lathe machine, जो हमारे डिप्लोमा स्टूडेंट हैं, mechanicals and BTech mechanical के स्टूडेंट हैं। तो इसमें डिप्लोमा में एमटीटी नाम से एक सब्जेक्ट है फिफ्थ सेमेस्टर में, जिसको हम बोलते हैं मशीन टूल टेक्नोलॉजी। और बी बीटेक में जो सब्जेक्ट है वो है metal cutting and CNC machine. Okay, तो डिप्लोमा एंड बीटेक के स्टूडेंट के लिए यह मशीन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जो हर बार एक question capstan and turret lathe से बनता ही है। ओके, तो capstan and turret lathe में मैं आज बात करूंगा introduction, main parts of machine, working and difference between difference between centre lathe and capstan and turret lathe. Okay, तो दोस्तों यदि आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक जरूर करें और अंत में बेल आइकन का बटन प्रेस करें, जिससे आपसे सब्जेक्ट से संबंधित नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। ओके, तो दोस्तों यहाँ पे जो हमारा डिस्क्रिप्शन है वो मैंने इंग्लिश में दिया है, लेकिन आपको मैं समझाऊंगा हिंदी में। ओके, ये आपको ध्यान रखना है। First introduction, capstan and turret lathe machine क्या होती है। ओके, तो जो capstan and turret lathe machine है इसको हम मीडियम प्रोडक्शन या सेमी ऑटोमेटिक लेथ मशीन के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि जो हमारी लेथ मशीन है वो तीन कैटेगरी में डिवाइड है। एक आपकी होती है लो प्रोडक्शन लेथ, जिसमें आपकी centre लेथ, इंजन लेथ आती है। दूसरी होती है मीडियम प्रोडक्शन लेथ और तीसरी होती है मास प्रोडक्शन लेथ। तो मीडियम में हमारी capstan and turret lathe है और मास प्रोडक्शन में हमारी CNC, computer numerical control and numerical control machine है, जो ये मास प्रोडक्शन में आती है। तो तीन कैटेगरी में मशीन टूल्स रखे गए हैं। तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं capstan and turret lathe की। ओके, तो जो capstan and turret lathe machine है ये मीडियम प्रोडक्शन लेथ मशीन कहलाती है, जो हमारी centre लेथ का डेवलप्ड या मॉडिफाइड वर्जन है। ओके दोस्तों, जो हमारी centre और इंजन लेथ होती है उसी का मॉडिफाई जो वर्जन होता है वो हमारी क्या है, capstan and turret lathe. तो capstan and turret lathe में क्या होता है कि जो हमारा centre लेथ में टेल स्टॉक लगा होता है, यदि हम centre लेथ की बात करें तो centre लेथ में क्या है, टेल स्टॉक लगा हुआ है राइट साइड में बेड के ऊपर, तो ये टेल स्टॉक रिप्लेस हो जाता है, परिवर्तित हो जाता है किसमें, हेक्सागोनल टरेट। किसमें चेंज हो जाता है, हेक्सागोनल टरेट में चेंज हो जाता है, जो हमारी छह टूल्स को, हेक्सागोनल टरेट छह कटिंग टूल्स को एक साथ होल्ड कर सकती है। ओके, लेकिन जो टेल स्टॉक है वो सिर्फ हमारा एक ही कटिंग टूल्स को होल्ड कर सकता है। तो यहाँ पे हमारे छह कटिंग टूल्स हैं जो हेक्सागोनल टरेट में लगे होते हैं। ओके, इसके बाद जो हमारी capstan and turret lathe machine है, इसका उपयोग हम large number of identical piece, एक जैसे काम करने के लिए, बहुत ज्यादा पार्ट्स बनाने के लिए कम समय में हम इस मशीन का क्या करते हैं, उपयोग करते हैं। लार्ज नंबर ऑफ आइडेंटिकल का मतलब है कि जैसे हमको कहीं होल करना है तो हमको होल बनाना है, होल की फिनिशिंग करना है, होल को इनलार्ज करना है, तो उससे संबंधित जो रिलेटेड ऑपरेशन है ये सारे कार्य हम करते जाएंगे, हमको बार बार टूल को चेंज नहीं करना पड़ेगा दोस्तों। ओके, क्योंकि जो capstan and turret lathe machine है, capstan and turret lathe machine में क्या होता है कि जो हमारे टूल्स हैं हेक्सागोनल टरेट में सिक्स टूल होते हैं और ये जो टरेट है इसको हम one by one operation perform करते हुए टरेट को टर्न करते जाते हैं, तो जो हमारा वर्क पीस होता है वहां से जिस टूल का काम हो चुका है वो हट जाएगा और उस जो आपके साथ सामने है जो हमारा क्या आ जाएगा, नेक्स्ट टूल आ जाएगा। नेक्स्ट का वर्क होगा उसको फिर टर्न कर देंगे। तो हमको इसमें मशीन को बंद करने की आवश्यकता नहीं है। लेकिन जो आपकी centre lathe machine होती है उसमें हर ऑपरेशन के लिए यदि हमको टूल को बदलना है तो हमको मशीन को ऑफ करना पड़ेगा, मशीन को बंद करना पड़ेगा। लेकिन capstan टरेट में ये फीचर्स है कि आपको बार बार मशीन को स्टॉप करने की आवश्यकता नहीं होगी। ओके, अब हम सबसे पहले देखते हैं turret lathe. तो दोस्तों यहाँ पे मशीन का डायग्राम दिया हुआ है, turret lathe. Turret lathe क्या होती है ये इसमें डायग्राम दिया हुआ है। तो जो turret lathe machine होती है इसमें क्या होता है कि जो हमारी हेक्सागोनल टरेट है ये सैडल पे सीधे लगी होती है, सैडल पे डायरेक्ट माउंट होती है। और इस turret lathe को हम सैडल टाइप की मशीन के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि जो टरेट है ये एक सैडल टाइप की, सैडल के प्रकार की मशीन है जिसमें हेक्सागोनल टरेट सीधे हम सैडल के ऊपर माउंट करते हैं, होल्ड करते हैं और यह मशीन हमारी हैवी वेट होती है और हैवी कट के लिए उपयोग करते हैं। जहाँ पे हमको हैवी कट लगाना है, ज़्यादा फीट के साथ हमको मशीनिंग करना है कोई भी वर्क की, तो वहाँ पे हम किसकी turret lathe की बात करते हैं या turret lathe machine को यूज करते हैं। ओके दोस्तों, तो इस मशीन में जो हेक्सागोनल टरेट है, ये हेक्सागोनल टरेट हमारी हेक्सागोनल टरेट कहाँ पे माउंट है? ये हमारी हेक्सागोनल टरेट माउंट है। इसके बाद ये लेग है, ये हमारा बेड है, यहाँ पे हेड स्टॉक है, ये हमारी क्रॉस स्लाइड है और ये इसके टॉप पे लगा है टूल पोस्ट। ओके, तो ये हमारे इसके क्या होते हैं, main parts होते हैं मशीन्स के turret lathe के। तो जो हमारी turret lathe होती है, इसका उपयोग हम अप टू 120 mm डायमीटर के वर्क पीस को मशीनिंग करने में करते हैं। दूसरा, इसका जो हमारा सैडल होता है, तो सैडल हमारा क्या होता है कि पूरे बेड पे लेफ्ट एंड राइट हम इसको मूव करा सकते हैं। ओके, तो ये लार्ज साइज के लिए भी उपयोग कर सकते हैं, क्योंकि इस सैडल के ऊपर आपका हेक्सागोनल टरेट माउंट है, तो वो भी हमारा इसके साथ आगे पीछे शिफ्ट होगा या मूव होगा। ओके दोस्तों, अब इसके जो main parts हैं उसमें सबसे पहले बेड। तो जो बेड है, बेड कोई भी मशीन का बेसिक स्ट्रक्चर होता है, बेसिक संरचना होती है, जो दूसरे पार्ट के लिए दूसरे उसके कंपोनेंट होते हैं वो हमारे किस पे लगे माउंट होते हैं, बेड के ऊपर माउंट होते हैं। जैसे कि आपका इसमें क्रॉस स्लाइड है, कंपाउंड रेस्ट, क्रॉस स्लाइड है, कंपाउंड रेस्ट हो गया, हेड स्टॉक हो गया या सैडल हो गया, ये सभी पार्ट्स कहाँ पे लगे हुए हैं, हमारे बेड के ऊपर लगे हुए हैं। ओके दोस्तों, तो बेड है जो कास्ट आयरन का बना होता है और ये हमारा दूसरे पार्ट्स को होल्ड करके या माउंट करके रखता है। नेक्स्ट है हेड स्टॉक। जो सेकंड पार्ट है हेड स्टॉक, तो हेड स्टॉक हमारा क्या है, लेथ के बेड के ऊपर लेफ्ट साइड में माउंट है। ओके, इसके अंदर हमारी पुली हो गई, शाफ्ट हो गई, गियर्स हो गए, ये सारे इसके अंदर लगे होते हैं, जिसको हम ड्राइविंग मैकेनिज्म के नाम से जानते हैं। तो जो हेड स्टॉक है, it is mounted left side on the lathe bed which is permanently fix. ये हमारा फिक्स होता है, इसको हम इधर उधर मूव नहीं करा सकते हैं क्योंकि ये परमानेंटली क्या है, फिक्स है। और that contain various driving mechanism like pulley, gear, shaft, motors etcetera. Okay, इसके बाद है हेक्सागोनल टरेट। थर्ड पार्ट जो है हेक्सागोनल टरेट है। तो हेक्सागोनल टरेट जो है ये हमारी कहाँ पे माउंट है? ये हमारी सैडल के ऊपर माउंट होती है। और हेक्सागोनल टरेट जो है वो सैडल पे माउंट है और हमारी ये मूव हो सकती है सैडल के साथ लेफ्ट एंड राइट बेड के ऊपर। हम अपनी आवश्यकता के अनुसार इसको मूव करा सकते हैं दोस्तों। और जो हेक्सागोनल टरेट है इसके छह फेस पे हमारे छह कटिंग टूल्स हैं जो एक साथ होल्ड करके हम रख सकते हैं। ओके, और वन बाय वन टूल्स का हम यूज करके सिक्स ऑपरेशन बिना मशीन को स्टॉप किए हुए परफॉर्म कोई भी वर्क या जॉब के ऊपर हम क्या है इससे कर सकते हैं। ओके, अब जो सैडल है, सैडल हमारा माउंट है लेथ बेड के ऊपर, जो हमारा सपोर्ट कर रहा है या होल्ड करके रख रहा है किसके लिए? हेक्सागोनल टरेट के लिए। ओके, इसके बाद क्रॉस स्लाइड है। Cross slide mount between saddle and head stock. ये हेड स्टॉक सैडल के बीच बेड पर माउंट है और ये हमारी किस को सपोर्ट करती है? टूल पोस्ट को सपोर्ट करती है, क्रॉस स्लाइड को सपोर्ट करती है। जो हमारी क्रॉस स्लाइड है, सॉरी क्रॉस स्लाइड है वो कहाँ पे माउंट है? इसको हम सेंट्रल लेथ में कैरिज के नाम से जानते हैं। यहाँ पे क्रॉस स्लाइड वर्ड यूज किया है। ओके, तो ये जो हमारी क्रॉस स्लाइड है हेड स्टॉक और सैडल के बीच में या हेक्सागोनल टरेट के बीच में बेड के ऊपर लगी होती है, जिसके टॉप पे टूल पोस्ट होता है, जिसमें हमारा टूल लगा होता है। ओके, तो ये हमारा किसका काम है? क्रॉस स्लाइड का। और क्रॉस स्लाइड हम आप अपनी आवश्यकता के अनुसार, जरूरत के अनुसार बेड के ऊपर लेफ्ट राइट शिफ्ट कर सकते हैं या मूव करा सकते हैं। ओके, चलिए दोस्तों, तो इसकी working आपकी जो दिया हुआ है स्टार्टिंग इनिशियल डिस्क्रिप्शन, यही आप working में और इसके पार्ट्स को समझाना है। ऑपरेशंस आपके जैसे ड्रिलिंग हो गया, बोरिंग हो गया, रीमिंग हो गया, थ्रेडिंग हो गया, ये ऑपरेशन हम इस मशीन से स्मूथली परफॉर्म कर सकते हैं। ओके, नेक्स्ट है हमारी capstan lathe machine. तो जो capstan lathe machine है, ये capstan lathe machine हमारी रैम टाइप की लेथ मशीन कहलाती है, जिसमें क्या होता है कि रैम लगी होती है और रैम माउंट करके रखती है किसके लिए? हेक्सागोनल टरेट के लिए। ओके, तो जो हमारी टरेट है वो सैडल टाइप है, जो capstan है वो रैम टाइप की लेथ मशीन है। ओके, इस मशीन में हेक्सागोनल टरेट हमारी रैम स्लाइड के ऊपर क्या होती है? माउंट होती है और ये हमारी सैडल के साथ अटैच होती है। ओके, इसका जो वेट होता है ये लाइट वेट मशीन होती है एंड इसका उपयोग हम करते हैं सेम पार्ट्स को बार बार अगेन एंड अगेन बनाने के लिए किसका? capstan लेथ का उपयोग करते हैं। तो दोस्तों ये शॉर्ट डिस्टेंस पे इसकी रैम मूव होती है, रैम का मूवमेंट कम होता है स्लाइडिंग, तो इसके लिए क्या होता है, ये शॉर्ट स्मॉल वर्क के लिए यूज करते हैं। दूसरा इसमें जो डायमीटर है वो 60 M M up to dia के लिए जो वर्क पीस होते हैं उस पर हम वर्क करते हैं। ओके, इसके जो main parts हैं वो आपके सिमिलर किसके, turret lathe के हैं, जिसमें बेड हेड स्टॉक आपका सेम है, हेक्सागोनल टरेट सेम है। रैम स्लाइड आ गया तो ram slide mounted on the saddle. Ram slide कहाँ पे माउंट है, सैडल के ऊपर, and which hold and support to the hexagonal turret. ये जो हमारी है रैम स्लाइड है हेक्सागोनल टरेट के लिए सपोर्ट और होल्ड करके रखती है, और ये किस पे माउंट होती है, सैडल पे माउंट होती है, और सैडल कहाँ पे है, बेड के ऊपर है। ओके दोस्तों, and ram slide backward and forward during operation. तो इसको हम working के दौरान, ऑपरेशन के दौरान फॉरवर्ड बैकवर्ड क्या कर सकते हैं, रैम को स्लाइड कर सकते हैं। इसी के हिसाब से आपके जो टूल्स हैं आगे पीछे मूव होंगे। ओके, इसके बाद है cross slide with tool post. तो क्रॉस स्लाइड आपकी सिमिलर किसके है, क्रॉस स्लाइड जो है ये आपकी माउंट है बेड के ऊपर between head stock and saddle या रैम क्रॉस स्लाइड, इन दोनों के बीच में माउंट है। इसके टॉप पर टूल पोस्ट बना होता है और जो हमारा टूल पोस्ट है उसमें भी हम टूल लगाते हैं। तो इसमें जो capstan टरेट होती है इसमें फ्रंट क्रॉस स्लाइड होती है एक टॉप पे, जिसमें हम क्या करते हैं, चार कटिंग टूल्स को होल्ड करके रख सकते हैं कि जैसे फेसिंग का टूल हो गया, टर्निंग का टूल हो गया, या आपके अलग थ्रेडिंग टूल हो गया, नर्लिंग हो गया, तो इनको हम एक साथ लगा के रख सकते हैं दोस्तों। ओके, तो ये हमारी जो क्रॉस स्लाइड है इसको हम बेड पे अपनी आवश्यकता अनुसार बैकवर्ड फॉरवर्ड मूव भी कर सकते हैं जरूरत के हिसाब से। ओके दोस्तों, अब हम बात करते हैं difference between centre lathe and capstan and turret lathe. ये क्वेश्चन डिप्लोमा स्टूडेंट के लिए बार बार रिपीट होता है। जो डिप्लोमा के हमारे बच्चे हैं उनके लिए ये क्वेश्चन है जो बार बार एग्जाम में आता है, difference between centre lathe and capstan turret lathe. Okay दोस्तों, ये comparison between capstan lathe and turret lathe, इस तरह का क्वेश्चन है जो बनता ही है। तो इसमें जो centre लेथ है, centre लेथ हमारी लो प्रोडक्शन lathe machine है, जिसमें उत्पादन है, जो उत्पादन इसका क्या है, कम है। यदि हम वही काम centre लेथ पे कर रहे हैं और वही हम capstan और turret lathe पे कर रहे हैं, तो यदि centre लेथ उस काम को दो घंटे में कंप्लीट कर रही है तो हमारी जो capstan turret lathe है वो वन एंड हाफ आवर्स या वन आवर्स में कंप्लीट कर देगी।
तो इसलिए हम क्या बोलते हैं, centre लेथ जो है it is a low production lathe machine और capstan and turret lathe it is a medium production lathe machine. Okay, second इसमें डिफरेंस है, जो हमारी centre लेथ है इसमें पाँच हार्स पावर की मोटर लगी होती है और जो capstan and turret lathe होती है इसमें पंद्रह हार्स पावर की मोटर लगी होती है। मोटर अब पंद्रह हार्स पावर की तो उसकी कैपेसिटी भी, क्षमता भी काम करने की उसके कई गुना ज्यादा है। ओके, नेक्स्ट है centre लेथ में टेल स्टॉक लगा होता है, लेकिन जो capstan turret lathe है इसमें टेल स्टॉक रिप्लेस हो जाता है हेक्सागोनल टरेट में। ओके, तो ये हमारा क्या होगा थर्ड। फोर्थ जो है tool changing time is more. यदि हम centre लेथ की बात करते हैं तो इसमें हम कोई भी मशीन का टूल चेंज करते हैं तो हर बार हमको मशीन को स्टॉप करना पड़ेगा, बंद करना पड़ेगा, इसके बाद हम टूल को चेंज करेंगे। लेकिन जो हमारी capstan turret lathe machine है इसमें टूल चेंजिंग टाइम है वो हमारा लेस है, क्योंकि कम लगता है, इसमें हमको मशीन को ऑफ करने की आवश्यकता नहीं पड़ती है। ओके, नेक्स्ट आपका है one tool fitted in tail stock. Centre lathe में हम टेल स्टॉक में एक ही टूल को लगा के रख सकते हैं, लेकिन जो हमारी capstan turret lathe है इसमें six cutting tools hold at a one time, एक समय पे हम छह टूल को होल्ड करके रख सकते हैं दोस्तों। नेक्स्ट है जो हमारी centre लेथ है ये हमारी कौन सी होती है, मैनुअली ऑपरेटेड लेथ होती है। इसको हमको स्वयं ऑपरेट करना पड़ेगा, हम सेल्फ मशीन पे ऑपरेट करेंगे इसके बाद ही ये वर्क करेगी। लेकिन जो हमारी capstan turret lathe होती है दोस्तों, ये हमारी क्या होती है, सेमी ऑटोमेटिक लेथ होती है। सेमी ऑटोमेटिक, इसमें कुछ फंक्शन ऐसे होते हैं कि हमने स्टार्ट कर दिया तो वो ऑटोमेटिकली वर्क को परफॉर्म करेगी। सेवेंथ जो इसमें है, it require more time for completing the work या जॉब। कोई भी काम को कम, कंप्लीट करने के लिए centre लेथ जो होती है इसमें ज्यादा टाइम लगता है, मोर टाइम रिक्वायर्ड होता है। बट यदि हम बात करते हैं किसकी, capstan and turret lathe की, तो it required less time for completing या फिनिशिंग द वर्क। कोई भी वर्क को कंप्लीट या फिनिश करने के लिए कम समय की आवश्यकता होती है। Okay, thank you.